तीन राज्यों में शानदार जीत के बाद अब बारह राज्यों में बीजेपी की सरकार है। क्या लोकसभा में आसानी से भाजपा करेगी बेड़ा पार? आइए जानते हैं jharkhand TV के साथ। तीन राज्यों में भगवा लहराने के बाद 2024 लोकसभा में बीजेपी के लिए वरदान की तरह तो दिख रहा है। इसके साथ ही देखें तो देश में 12 राज्यों में भाजपा की सरकार बन गई है। अभी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, असम, छत्तीसगढ़, हरियाणा, उत्तराखंड, त्रिपुरा, मणिपुर, गोवा और अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी का शासन चल रहा है। वहीं भाजपा महाराष्ट्र, मेघालय, नागालैंड और सिक्किम में गठबंधन के सहारे है। उधर विरोधी दल कांग्रेस राजस्थान और छत्तीसगढ़ में खिसकने के बाद अब सिर्फ तीन राज्यों में अपनी सरकार बनाए रखी है, जिसमें कर्नाटक, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश रह गया है। तेलंगाना में कांग्रेस पहली बार सरकार बनाई है। उसने सत्तारूढ़ बीआरएस को हराकर अपना सत्ता बनाई। इस चुनाव में साफ हो गया कि हिंदी पट्टी में भाजपा काफी मजबूत है। आगामी लोकसभा चुनाव में मोदी की लहर रहेगी। पीएम मोदी भी 3 दिसंबर की शाम पार्टी कार्यकर्ताओं को अपना विजयी भाषण दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि कुछ लोग का कहना है कि इस हैट्रिक से 2024 की जीत की गारंटी दी है। अब देखना यह है कि सत्ता का सेमीफाइनल में बीजेपी तो जीत गई, पर सत्ता के फाइनल में क्या देश भाजपा को जनादेश देगी। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ की शानदार जीत के बाद भारतीय जनता पार्टी का जोश और हौसला बढ़ गया है। लाजमी है, बढ़ेगा भी, क्योंकि अब तैयारी केंद्र की सत्ता को बरकरार रखने की है। इस विजय के बाद पीएम मोदी भी गदगद दिखे, जिसे वे घमंडिया गठबंधन बोलते हैं, इसके खिलाफ खूब बातें बोली। इस जीत के बाद भगवा पार्टी का पलड़ा भारी हो गया। ये साबित करता है कि आम आवाम अभी भी इससे जुड़ा हुआ है, पीएम मोदी को पसंद करता है। इन तीनों विधानसभा चुनाव में बीजेपी बगैर मुख्यमंत्री चेहरा के लड़ी थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम आगे लेकर वोट मांगी गई थी। ये सोच और रणनीति और पीएम मोदी की लोकप्रियता का असर है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, जिसमें ये कहना मुश्किल था कि कांग्रेस जीतेगी या फिर बीजेपी, मुकाबला काफ़ी कठिन आंका जा रहा था। जानकार भी इस बात की गारंटी नहीं दे रहे थे कि भाजपा सत्ता में आएगी। चर्चाओं के बाजार में बीजेपी की जीत का उतना एतबार नहीं था। एग्जिट ठीक एग्जिट पोल भी भरोसेमंद साबित नहीं हुआ और ना ही टीवी के बहसबाजियों से समा बांधने वाले धुरंधर भी फेल दुखे।
जनता जनार्दन ने अपना फैसला सुना दिया है। लोकसभा चुनाव को देखते हुए सत्ता का सेमीफाइनल माने जा रहे इस विधानसभा चुनाव में भाजपा का पलड़ा भारी है। माना जाए तो ये जीत पार्टी को एक नई ऊर्जा और ताकत देगी। पिछले चुनाव को देखते हुए भाजपा में कर्नाटक विधानसभा चुनाव को सत्ता गंवाने के बाद यह सवाल खड़ा किए जा रहे थे कि आगे का चुनाव क्या होगा, क्योंकि दक्षिण का दरवाजा एक बार फिर भाजपा के लिए बंद हो गया। साउथ में बीजेपी की पकड़ नहीं है, यहाँ उसके मुकाबले कांग्रेस की जनाधार अधिक है।
बीजेपी विकास का स्कोर तेजी से बनाएगी और जीत किसकी होगी? राजस्थान की होगी।